हेलो एवरीवन, आज का चैप्टर है EK KAHAANI YAH BHI, और आज मैं आपको इसके वन लाइनर्स क्वेश्चंस बता रही हूँ। इसमें यदि आपको कोई प्रश्न नहीं आए तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट कर देना, और अगर वीडियो कैसा भी आपको लगा हो, अच्छा लगा हो, बुरा लगा हो, वो सब कमेंट सेक्शन में बताना। तो शुरू करते हैं। लेखिका के मोहल्ले का कौन सा पात्र उनके उपन्यास महाभोज में दिखाई देता है? तो यहाँ पर जो सही जवाब है वो है दास साहब। ये वाला ऑप्शन जो है सही जवाब है। सेकंड क्वेश्चन आता है कि लेखिका के पिताजी रसोई घर को क्या कहते थे? रसोई घर को वो भंडारशाला कहा करते थे। फिर प्रश्न आता है कि पिताजी का प्रिय शगल क्या था? शगल का तात्पर्य होता है शौक क्या था उन्हें, तो उनका प्रिय शौक जो था, जो था बहस करना था, यानी कि वो बहस ज़्यादा किया करते थे। उसके बाद प्रश्न आता है लेखिका ने मैट्रिक अथवा दसवीं की परीक्षा कब पास की थी? तो इसका सही जवाब है सन 1945 में उन्होंने टेंथ की परीक्षा पास की थी। प्रश्न है लेखिका की सबसे अधिक सम्मानीय प्राध्यापिका कौन थी? टीचर कौन थी उनकी सम्मानीय? तो उनका नाम था शीला अग्रवाल। प्रश्न आता है लेखिका की बहन कैसी थी? तो वह हंसमुख थी, गोरी थी और स्वस्थ थी, और यही कारण भी था कि उनके पिताजी उन्हें हमेशा कुछ कुछ कहा करते थे, क्योंकि लेखिका का रंग साफ नहीं था और वह थोड़ी दुबली पतली सी भी थी, इसीलिए वह हीन भावना की शिकार भी हो जाया करती थी। फिर प्रश्न आता है कि लेखिका की माँ का स्वभाव कैसा था? तो उनकी माँ जो थी वो धैर्य वाली थी और सहन शक्ति वाली थी। तो ऑप्शन क्या जो है वो यहाँ पर सही जवाब है, ये वाला। प्रश्न आता है लेखिका कितने भाई बहन थे? तो वह पांच भाई बहन थे, ये वाला जवाब सही है। उसके बाद क्वेश्चन है कि लेखिका महानगरों में किस चीज़ की कमी अनुभव करती है? तो वह महानगरों में संस्कृति की कमी अनुभव करती है। उसके बाद प्रश्न आता है कि महानगरों के फ्लैट प्रणाली ने हमारा जीवन कैसा बना दिया है? तो हमारा जीवन कैसा बनाया है? हमारा जीवन बनाया है संकुचित, असहाय और असुरक्षित। ये वाला ऑप्शन सही है। फ्लैट प्रणाली यानी जो एक के ऊपर एक घर होते हैं, बिल्डिंग्स होती हैं, उन्हें फ्लैट कहते हैं। और उसी के कारण लेखिका कहती हैं कि महानगर यानी मेट्रो सिटीज। जो प्रश्न आता है कि लेखिका के मन में किसने जन्म ले लिया था? लेखिका के मन में हीन भावनाएं आ गई थी। मैंने पहले भी बताया था कि हीन भावना क्यों आ गई थी, क्योंकि उसकी बहन जो थी वो ज़्यादा गोरी चिट्टी थी और स्वस्थ थी, लेखिका का कलर जो था थोड़ा सांवला था। तो प्रश्न आता है लेखिका पिता के द्वारा अपने प्रति किए गए किससे परेशान थी? तो उसके व्यवहार से परेशान थी वह, जो बार-बार उनका व्यवहार था उसके प्रति, उससे वह परेशान रहती थी। प्रश्न आता है कि लेखिका बचपन में कैसी दिखाई देती थी? तो लेखिका बचपन में दुबली, मरियल और काली दिखाई देती थी, यानी ऑप्शन ग जो है वो सही जवाब है। और साथ ही मुझे कमेंट सेक्शन में ये भी बता देना कि आपको इनमें से कौन-कौन से प्रश्न आ रहे थे, ताकि आपकी पढ़ाई जो है वो रेगुलर मुझे पता रहे कि कैसी चल रही है और आपको खुद को भी पता रहे कि मुझे कितने प्रश्न आ रहे हैं, कितने मुझे याद हैं या मैं भूल चुका हूँ या चुकी हूँ। तो फिर आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता देना। उसके बाद प्रश्न आता है, EK KAHAANI YAH BHI किसकी रचना है? यह कहानी जो है मन्नू भंडारी की रचना है और उनकी बायोग्राफी है, यानी खुद के बारे में उन्होंने जो आत्मकथा लिखी है उसका एक भाग है EK KAHAANI YAH BHI। प्रश्न आता है कि मन्नू भंडारी का जन्म कहाँ हुआ? तो जन्म हुआ था गांव भानपुरा में। प्रश्न है, मन्नू भंडारी ने इंटर तक की शिक्षा कहाँ प्राप्त की थी? तो अजमेर में उन्होंने यह शिक्षा प्राप्त की थी। प्रश्न आता है, मन्नू भंडारी के पिता का शब्दकोश था विषयवार। शब्दकोश की रचना के लिए पिता को क्या प्राप्त हुआ था? उन्हें यश मिला था, प्रतिष्ठा मिली थी, सम्मान मिला था। मनु के पिता अजमेर के किस मोहल्ले में रहते थे? तो वो ब्रह्मपुरी मोहल्ले में रहा करते थे। प्रश्न है, पिता ने शब्दकोश कैसे पूरा किया था? अकेले ही उन्होंने पूरा किया था। तो ये प्रश्न जो हैं आज मैंने आपको बताए हैं EK KAHAANI YAH BHI के। अगर आप कोई और विषय के भी अगर वन लाइनर्स पढ़ना चाहते हैं तो मुझे कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा। Thank you for watching. और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए एंड बेल बटन भी प्रेस करना होगा, जिससे सारी नोटिफिकेशंस आपको समय पर मिलें। Thank you for watching.